नमस्कार दोस्तों, समस्याएं आपकी समाधान हमारा के यूट्यूब चैनल में मैं जतिन सहगल आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम निरंतर बात करते चले जा रहे हैं राहु महाराज के गोचर के बारे में, जो कि 23 सितंबर सन 2020 को मिथुन राशि छोड़ करके वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे और 12 अप्रैल सन 2022 तक वो इसी राशि में रहेंगे। तो विभिन्न राशियों पर इसका क्या प्रभाव रहेगा, इसके बारे में हम बात कर रहे हैं। तो दोस्तों, अब बारी है मिथुन राशि के जातकों के लिए। अब तक राहु महाराज का गोचर आप ही की राशि में था, पर अब वो परिवर्तित होकर के आपकी लगन, चंद्र लगन कुंडली से हट करके आपके ट्वेल्थ हाउस में गोचर वो करेंगे। दोस्तों, जैसा राहु के लिए हमेशा बोला गया मैलेफिक इंफ्लुएंस है, हमेशा गलत प्रभाव ही देगा, तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, केवल डराया जाता है। सबसे पहले हमारी कुंडली ही मेनली मेन रोल अदा करती है कि कैसी वो चल रही है। गोचर केवल हमें जो ट्रांजिट होता है वो डिलीवर करने आते हैं। तो दोस्तों, मिथुन राशि के जातकों के लिए राहु उनके ट्वेल्थ हाउस में, ट्वेल्थ हाउस अचानक का प्रतीक होता है और गैर जाति का प्रतीक होता है और बुद्धि विद्या का प्रतीक होता है, सरस्वती मां का प्रतीक होता है। तो दोस्तों, मिथुन राशि के जातकों के लिए उनके ट्वेल्थ हाउस में आया राहु। ट्वेल्थ हाउस ऑलरेडी छत का होता है, हमारे घर की छत का होता है, हमारा बेडरूम होता है और विदेश में ट्रेवल करने का, हॉस्पिटल, जेल, इन सब जगहों का होता है। तो दोस्तों, जितने भी मिथुन राशि के जातक हैं उनके ट्वेल्थ हाउस में राहु का गोचर ये बताता है कि शायद सडनली उनको ऐसी जगह पे जाना पड़ सकता है कि जहां पर जो है उनकी जाति वाले लोग कम रहते हों, या जहां पर रंग भेद, भाषा, खान पान बदल चुका हो, ऐसी जगह पे शायद उनके यात्रा करने का योग बनेगा। इसके अलावा दोस्तों, राहु महाराज की जो है तीन दृष्टियां होती हैं, पांचवी, सातवीं, नौवीं, यानी एक, दो, तीन, चार, पांच। अब आप देखें, पांचवी दृष्टि जो है उनके फोर्थ हाउस पे आ रही है। आप इसको अगर कॉम्बिनेशन में लगाएंगे तो आपको लॉजिकफुल बात समझ में आएगी। यानी मैंने अभी थोड़ी देर पहले ये बात बोली कि गैर जाति वाली जगह पे, अब फोर्थ हाउस हमारा सुख का, हमारे वाहन का, हमारे मकान का होता है। तो ऑब्वियसली अगर आप किसी गैर जाति वाली जगह पे जा रहे हो तो आपका घर भी ऐसी जगह पे बनेगा। पर यह है, जैसा मैंने बोला, अचानक ही ये डिसीजन लोगे या अचानक कुछ ऐसे योग बन जाएंगे, जैसे जॉब में कहीं ट्रांसफर हो जाना, कुछ इस प्रकार की संभावना है, तो आपका घर भी वहीं बनेगा। पर यह है कि अचानक ही आपके सुख समृद्धि में भी वो वृद्धि करेगा। शुरू का टाइम थोड़ा सा आपको टफ जरूर लगेगा, पर हो सकता है शायद आपका वो डिजायर भी रहा हो कि भाई मेरे को मान लीजिए for an example America, Canada, Australia या कोई भी ऐसी जगह, दुबई वगैरह, कहीं ऐसी जगह जाना है, आपने प्लान कर रखा हो, तो वो अब आपका योग जो है प्रबल हो जाएगा और वो योग बन जाएगा और आप वहां जा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, राहु की सातवीं दृष्टि सिक्स्थ हाउस पे आती है। सिक्स्थ हाउस क्या है? समटाइम्स क्या होता है, कोई आपने कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे रखा है, क्योंकि सिक्स्थ हाउस से हम रोग, ऋण और झगड़े, साथ में कॉम्पिटिशन्स, इन सबको देते हैं। तो हो सकता है आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने के लिए कहीं दूर ट्रेवल करें और हो सकता है वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम को आप अचीव कर लें तो आपको कहीं दूर जाना, ट्रांसफर हो जाए ऐसी जगहों पे। तो ओवरऑल जो है ये मिथुन राशि के जातकों के लिए वो उनको कहीं ना कहीं दूर ले जाने और अच्छा सक्सेस लेकर के ही आया है। इसके अलावा दोस्तों राहु महाराज की नौवीं दृष्टि यानी सात आठ नौ, नौवीं दृष्टि उनके एट्थ हाउस पे है। एट्थ हाउस में क्या है कि कुछ इनहेरिटेड अमाउंट मिलने की संभावना हो जाती है, यानी आठवें घर से हम पैतृक संपत्ति को देखते हैं, अचानक ही धन लाभ हो जाना, लॉटरी, सट्टा, इन सबको भी जो है हम एट्थ हाउस से देखते हैं। तो राहु महाराज की नौवीं दृष्टि उनके एट्थ हाउस पे आ रही है, तो अगर कुछ पहले से कुछ पैतृक संपत्ति प्राप्त होनी थी या कुछ ऐसा था तो उसके भी योग अब आपके लिए प्रबल हो जाएंगे और वो अचानक से सडनली ही आपको मिल जाएगी, क्योंकि जैसा मैंने बोला राहु सडननेस का प्रतीक होता है। पर दोस्तों जैसा मैंने बोला ये गोचर केवल आपको डिलीवर करने आते हैं। सबसे पहले आपकी जन्म कुंडली ही काम करती है, जो कि आपकी जन्म तिथि, जन्म समय, जन्म स्थान के अनुसार तैयार की जाती है और उसमें चल रही महादशा, अंतरदशा ही बताती है। अगर वो पहले से बहुत अच्छी पॉजिटिव नक्षत्र में चल रही होगी, यानी उसका स्टार लॉर्ड, सब लॉर्ड, सब सब लॉर्ड कॉम्बिनेशन बहुत बढ़िया होगा, तो आपको ये सारे फल बढ़िया मिलेंगे। पर यही अगर आपकी प्रेजेंट जन्म कुंडली अच्छी नहीं चल रही होगी, यानी वो कुछ नेगेटिव इंपैक्ट देने वाली होगी, नक्षत्र या में कुछ प्रॉब्लम होगी, तो उतने फल हमें प्राप्त नहीं होते। पर दोस्तों जैसा मैंने बोला ज्योतिष कभी भी डराने के लिए नहीं बनाया गया। एक चीज हमेशा से बोलता हूं और बोलता रहूंगा कि astrology is a divine science, no one can change your destiny, but yes you can balance the things. यानी ज्योतिष एक दिव्य विज्ञान है, भाग्य आपका कोई नहीं बदल सकता, परंतु आप अपने जीवन में होने वाली घटनाओं को थोड़ा संभाल अवश्य सकते हैं पॉजिटिव कर्मास करके। तो घबराने की बात नहीं। अगर ऐसा लगता है मिथुन राशि के जातकों को कि कुछ दिक्कत आ रही है और उतना फल हमें प्राप्त नहीं हो रहा, तो उनके लिए बहुत बढ़िया रहेगा कि वो किसी कोढ़ी, अपाहिज, अपंग, गरीब व्यक्ति को एवरी सैटरडे कुछ बढ़िया सा खाना खिलाएं, या सैटरडे नहीं भी खिला सकते तो हफ्ते के किसी भी वार, वार का कोई वहम नहीं है, किसी भी दिन ऑन एंड ऑफ आप खिला सकते हैं, उनकी हेल्प करें, तो आप देखेंगे आपके लिए राहु का गोचर अच्छा होता चला जाएगा। इसके अलावा दोस्तों आपको अगर ऐसा लगता है कोई गरीब आदमी है जो अपना इलाज नहीं करा पा रहा, बीमार है, उसको कुछ समस्या है, तो अगर आप उसका इलाज या डॉक्टर की फीस या उसकी कुछ दवाइयों इत्यादि से भी अगर आप मदद करेंगे तो आप देखेंगे आपका ये राहु और भी अच्छा होता चला जाएगा। बाकी मेरी शुभकामनाएं मिथुन राशि के जातकों के साथ हैं। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। मैं जतिन सहगल, समस्याएं आपकी समाधान हमारा यूट्यूब चैनल। धन्यवाद।